आज हम BSc Final year Physics में paper number two unit number three start करते हैं और यूनिट का नाम है अर्धचालक युक्तियाँ। सबसे पहले हम फर्स्ट क्वेश्चन कर रहे हैं, नैज अर्धचालक एवं बाह्य अर्धचालक को परिभाषित कीजिए। नैज अर्धचालक है ना, पहले हम नैज अर्धचालक क्या है बताएंगे, फिर बाह्य अर्धचालक को भी हम परिभाषित करेंगे। शुद्ध अर्धचालक में वर्जित ऊर्जा अंतराल की चौड़ाई बहुत ही कम होती है। अब ये वर्जित ऊर्जा अंतराल क्या होता है मैं आपको बता देता हूँ। देखो, जैसे मान लो ये कोई पदार्थ है, ये है ना, ये कोई पदार्थ है, तो इस जितने एरिया में इलेक्ट्रॉन भरे होते हैं इसको हम बोलते हैं संयोजी बैंड, संयोजी बैंड कहते हैं, ठीक है। और ये वाला जो है ये एरिया, ये कहलाता है चालन बैंड, चालन बैंड। तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन निकलकर यहाँ जाता है चालन बैंड में, और ये जो खाली वाला स्थान है इसको हम बोलते हैं वर्जित ऊर्जा अंतराल, वर्जित ऊर्जा अंतराल बोलते हैं, यह वर्जित अंतराल आप बोल सकते हो, ठीक है। तो अर्धचालक में ये जो अंतराल है ये बहुत कम होता है, ये जो अंतराल है ये बहुत कम होता है, ये हम लिख रहे हैं। शुद्ध अर्धचालक में वर्जित ऊर्जा अंतराल की चौड़ाई बहुत ही कम होती है, जिससे सामान्य ताप पर ही इलेक्ट्रॉन संयोजी बैंड से चालन बैंड में पहुंच जाते हैं, संयोजी बैंड से चालन बैंड में पहुंच जाते हैं एवं उस पदार्थ को चालक बना देते हैं। सामान्य ताप पर ही, सामान्य ताप पर ही इलेक्ट्रॉन संयोजी बैंड से चालन बैंड में पहुंच जाते हैं एवं उस पदार्थ को चालक बना देते हैं। उदाहरणार्थ सिलिकॉन एवं जर्मेनियम सामान्य ताप पर, सिलिकॉन एवं जर्मेनियम सामान्य ताप पर सुचालक का कार्य करते हैं, सुचालक का कार्य करते हैं। इन्हें हम अतः इन्हें नैज अर्धचालक कहा जाता है। तो नैज अर्धचालक को शुद्ध अर्धचालक भी आप बोल सकते हो, है ना। नैज अर्धचालक को आप बोल सकते हो शुद्ध अर्धचालक, शुद्ध अर्धचालक। अब आते हैं बाह्य अर्धचालक के बारे में। हमने लिखा है यदि मूल नैज अर्धचालक में, जो नैज अर्धचालक है, जो शुद्ध अर्धचालक में विशेष अपद्रव्य मिला दिया जाए, कुछ उसमें अशुद्धि मिला देते हैं, ठीक है। शुद्ध जो अर्धचालक है उसमें हम कुछ अपद्रव्य मिला रहे हैं, मतलब अशुद्धि उसमें मिला दे रहे हैं, तो चालक, तो चा, चालक बैंड में इलेक्ट्रॉनों की संख्या बढ़ जाती है। जो चालन बैंड है, चालक बैंड नहीं, चालन बैंड बोलते हैं इसको, है ना, चालन बैंड लिखो। तो चालन बैंड में इलेक्ट्रॉनों की संख्या, तो चालन बैंड में इलेक्ट्रॉनों की संख्या बढ़ जाती है।
जिससे अर्धचालक की चालकता बढ़ जाती है। चालन बैंड में जब इलेक्ट्रॉनों की संख्या बढ़ेगी तो अर्धचालक की चालकता बढ़ जाती है। इस प्रकार के अर्धचालक को बाह्य अर्धचालक कहते हैं, या आप अशुद्ध अर्धचालक भी बोल सकते हो। बाह्य अर्धचालक या अशुद्ध अर्धचालक बोल सकते हो, क्योंकि अब जो शुद्ध अर्धचालक है, जो नए अर्धचालक है, उसमें हमने कुछ अपद्रव्य मिला दिया, कुछ अशुद्धियाँ हमने मिला दिया, जिससे चालन बैंड में इलेक्ट्रॉनों की संख्या बढ़ गई और अर्धचालक की चालकता बढ़ गई। तो चूंकि उसमें अशुद्धि हमने मिला दिया है, इसी कारण इसे अशुद्ध अर्धचालक आप बोल सकते हो या बाह्य अर्धचालक आप कह सकते हो। चलिए हम अगले क्वेश्चन में आते हैं। एन तथा पी प्रकार के अर्धचालकों में क्या अंतर है? एन तथा पी प्रकार के अर्धचालकों में अंतर निम्नलिखित है। निम्नलिखित अंतर है, कुछ अंतर हम आपको बता रहे हैं। एन प्रकार का अर्धचालक और पी प्रकार का अर्धचालक, इसका विस्तृत जो है जानकारी हम और आपको देंगे आगे। अभी फिलहाल आप इसका अंतर समझ लीजिए, क्या अंतर होता है एन प्रकार के अर्धचालक में और पी प्रकार के अर्धचालक में। एन प्रकार के बारे में लिखा है, इसे शुद्ध अर्धचालक जैसे जर्मेनियम है या सिलिकॉन है में पांच संयोग संयोजकता वाले परमाणु, पांच संयोजकता वाले परमाणु कौन है? आर्सेनिक है, एंटीमोनी है, की अशुद्धि मिलाकर तैयार किया जाता है। मतलब जो शुद्ध अर्धचालक है उसमें पांच संयोजकता वाले परमाणु की अशुद्धि मिलाएंगे तब एन प्रकार का अर्धचालक बनेगा। और इसमें शुद्ध अर्धचालक में तीन संयोजकता वाले परमाणु, तीन संयोजकता वाले परमाणु जब मिलाएंगे, जैसे बोरान है, एल्यूमिनियम है, इसको जब हम मिला देंगे तो अशुद्धि, तो ये पी प्रकार का अर्धचालक हमें प्राप्त होता है। ठीक है, मैं एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूँ, एन प्रकार के अर्धचालक को प्राप्त करने के लिए शुद्ध अर्धचालक में पांच संयोजकता वाले परमाणु को मिलाना पड़ेगा और पी प्रकार के अर्धचालक प्राप्त करने के लिए शुद्ध अर्धचालक में तीन संयोजकता वाले परमाणु मिलाना पड़ेगा। चलिए दूसरा अंतर क्या है, इसमें बहुसंख्यक आवेशवाहक इलेक्ट्रॉन होते हैं। इसमें जो आवेशवाहक है इलेक्ट्रॉन होते हैं और होल जो है बहुत ही कम संख्या में होते हैं, मतलब अल्पसंख्यक होते हैं। मेन इसमें जो इलेक्ट्रॉन ही आवेशवाहक होते हैं। और जो पी प्रकार का अर्धचालक है इसमें आवेशवाहक होल होते हैं। होल, होल कैसे बनेगा मैं आपको बताऊंगा, है ना। तो होल होते हैं तथा इसमें अल्पसंख्यक आवेशवाहक इलेक्ट्रॉन होते हैं, मतलब बहुसंख्यक इसमें होल है, इसमें मेन आवेशवाहक होल है और इसमें मेन जो आवेशवाहक है वो इलेक्ट्रॉन होते हैं। और यहाँ होल अल्पसंख्य में होते हैं, मतलब नगण्य होते हैं, और यहाँ पर इलेक्ट्रॉन अल्पसंख्यक में होते हैं, मतलब नगण्य होते हैं। तीसरा अंतर है, इसमें दाता स्तर चालन बैंड से ठीक नीचे होता है। दाता स्तर इसलिए आया क्योंकि इलेक्ट्रॉन इसमें अधिक होते हैं, इलेक्ट्रॉन इसमें क्या होता है? अधिक होता है, इलेक्ट्रॉन का दान करता है, दाता स्तर क्या आता है इलेक्ट्रॉन। और इसमें इलेक्ट्रॉन कम होते हैं, होल ज़्यादा होते हैं, तो इसमें एक ग्राही स्तर होता है जो संयोजी बैंड के ठीक ऊपर होता है, संयोजी बैंड के ठीक ऊपर होता है ग्राही स्तर। इसमें दाता स्तर चालन बैंड के नीचे होता है और यहाँ पर ग्राही स्तर जो है संयोजी बैंड के ठीक ऊपर होता है। इसमें आप देखिए चौथा पॉइंट, इसमें फर्मी ऊर्जा स्तर दाता इस ऊर्जा स्तर की ओर विस्थापित होता है। फर्मी ऊर्जा स्तर जो है दाता ऊर्जा स्तर की ओर विस्थापित होता है तथा यह विस्थापन अशुद्धि परमाणु के घनत्व पर निर्भर करता है। और यहाँ पर फर्मी ऊर्जा स्तर ग्राही ऊर्जा स्तर की ओर विस्थापित होता है। यहाँ पर दाता ऊर्जा स्तर को याद रखना, दाता ऊर्जा स्तर चालन बैंड के ठीक नीचे होता है और ग्राही ऊर्जा स्तर संयोजी बैंड के ठीक ऊपर होता है। तो यहाँ पे फर्मी ऊर्जा स्तर ग्राही ऊर्जा स्तर को विस्थापित होता है तथा यह विस्थापन अशुद्धि परमाणु के घनत्व पर निर्भर करता है। इस प्रकार से अंतर आप याद रखिए। मैं एन प्रकार के अर्धचालक और पी प्रकार के अर्धचालक की विस्तृत जानकारी आप लोगों को आगे बताऊंगा। चलिए हम आगे बढ़ते हैं एक क्वेश्चन की ओर। अर्धचालकों का ताप बढ़ाने पर क्या होता है? देखिए अर्धचालकों का ताप बढ़ाने पर क्या होता है। अर्धचालकों का ताप बढ़ाने पर संयोजी बैंड से कुछ इलेक्ट्रॉन उत्तेजित होकर चालन बैंड में पहुंच जाते हैं। संयोजी बैंड से कुछ इलेक्ट्रॉन उच्च उत्तेजित होकर चालन बैंड में पहुंच जाते हैं तथा इनके स्थान पर संयोजी बैंड में होल उत्पन्न हो जाते हैं। संयोजी बैंड में क्या उत्पन्न हो जाते हैं? होल, क्योंकि जो इलेक्ट्रॉन है वह चालन बैंड में पहुंच गए तो संयोजी बैंड में क्या उत्पन्न हो जाते हैं? होल उत्पन्न हो जाते हैं। जैसे जैसे ताप बढ़ता है संयोजी बैंड में होलों की संख्या तथा चालन बैंड में इलेक्ट्रॉनों की संख्या बढ़ती है। इस पर चालन बैंड में मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या में वृद्धि हो जाती है, जिससे अर्धचालक की चालकता बढ़ जाती है, जिससे अर्धचालक की चालकता बढ़ जाती है। ठीक है, एक क्वेश्चन और है, परम शून्य ताप पर अर्धचालक कुचालक की भांति व्यवहार करेंगे क्यों? तो अब जानिए, परम शून्य ताप पर शुद्ध अर्धचालक का संयोजी बैंड पूर्णतः भरा होता है। परम शून्य ताप पर शुद्ध इलेक्ट्रॉन का संयोजी बैंड पूर्णतः भरा होता है तथा चालन बैंड पूर्णतः खाली होता है। संयोजी बैंड पूर्णतः भरा होता है, चालन बैंड पूर्णतः खाली होता है। अतः परम शून्य ताप पर अर्धचालक कुचालक की भांति व्यवहार करते हैं। एक और क्वेश्चन हम करते हैं, पीएन संधि डायोड में अग्र अभिनति एवं पश्च अभिनति से क्या तात्पर्य है?
देखो, दो प्रकार के हमने अर्धचालक आपको बताया, पी प्रकार का, एन प्रकार का, है ना। और दोनों को जब हम जोड़ देंगे, एक होता है तो पी एन संधि डायोड कहलाएगा। मैं आपको समझाऊंगा पी एन संधि डायोड कैसे बनाते हैं। इसमें अर्ध अभिनति और पश्च अभिनति के बारे में भी मैं आपको बताता हूँ। जब पी को धनात्मक व एन को ऋणात्मक विभव पर रखा जाता है तो इसे अग्र अभिनति अवस्था कहते हैं। जब पी को धनात्मक और एन को ऋणात्मक विभव पर रखा जाता है तो इसे अग्र अभिनति अवस्था कहते हैं। तथा जब पी को ऋणात्मक व एन को धनात्मक विभव पर रखा जाता है, उल्टा कर दिए, पी को ऋणात्मक विभव पर और एन को धनात्मक विभव पर रखा जाता है तो इसे पश्च अभिनति में कहा जाता है। ठीक है, इसको नोट कीजिए। आगे मैं आप लोगों को एन प्रकार के अर्धचालक और पी प्रकार के अर्धचालक के बारे में विस्तृत जानकारी दूंगा, डायग्राम के साथ इसको हम समझाएंगे। इसे आप नोट कीजिए पहले।